नमस्कार एंड जय हिंद दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त प्रमोद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं defence wallah के अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे। जैसा कि हम बात कर रहे थे विक्रांत cds बैच की बात हो रही थी, वो भी cds 1 की। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे statistics. क्या पढ़ने वाले हैं? Statistics. देखते हैं इसमें क्या है क्या नहीं है। तो चलिए शुरू करेंगे आज की क्लास को। और आज हमारे जो टॉपिक्स टू बी कवर्ड की बात होगी, तो सबसे पहली बात तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग सीखेंगे, फिर कुछ क्वेश्चंस होंगे जिनको हम क्या करेंगे करेंगे। ठीक है भाई, तो चलिए शुरू करते हैं भाई, ध्यान दीजिएगा। तो भाई statistics में मेनली हमको यहाँ पर देखना है पहले मीन क्या होता है, मीडियन क्या होता है, मोड क्या होता है। मीन, मोडियन, मोड के बारे में सुनेंगे। उसके बाद अगर आपने कभी भी डीआई पढ़ी होगी, डेटा इंटरप्रिटेशन, तो डेटा इंटरप्रिटेशन और statistics में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ऑलमोस्ट एक दूसरे के करीब हैं। बट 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 यहां पर ये तीन टर्म आपको नजर आ जाएंगे, क्या मीन, मीडियन, मोड क्या होता है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे मीन की। तो मीन जो है वो एक सिंपल सा एवरेज है। अगर आपने एवरेज पढ़ा है तो आपको मीन निकालना आता है। मीन मतलब क्या? एवरेज। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? औसत। अगर आपको औसत निकालना आता है तो आपको मीन निकालना आता है। तो मीन होता क्या है मेरे पास? Sum of all observation upon total number of observation. या फिर आप पढ़ते आए हैं क्या, total sum upon number of terms, ये भी होता है। क्लियर है बात? तो भैया हम बात कर रहे हैं किसकी? मीन की। तो मीन का मतलब क्या होता है? एक हिसाब से एवरेज होता है। क्या होता है? Average. Total sum upon number of observation, कुल पदों का योग बटे पदों की संख्या हमारे पास क्या कहलाता है बेटा? ये मेरे पास कहलाता है मीन। ठीक है, तो भैया मीन को भी हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं कैसे? मीन मतलब आपने बोल दिया सिंपल एवरेज, बिल्कुल सही बात है। यहां पर अगर हम बात करेंगे मीन की, तो यहां पर हमारे एग्जामिनेशन में अर्थमेटिक मीन के बारे में पूछता है, हमसे पूछेगा ज्योमेट्रिक मीन क्या है, हमसे पूछेगा हार्मोनिक मीन क्या है। अब अर्थमेटिक मीन क्या है, ज्योमेट्रिक मीन क्या है, या फिर हार्मोनिक मीन क्या है, ये आपने सुना होगा जब आप ट्वेल्थ क्लास में थे तो, या फिर टेंथ में थे तब आपने पढ़ा होगा APGP, arithmetic progression, geometric progression and harmonic progression आपने पढ़ा होगा। तो वहां पे जो मीन था सेम चीज यहां पे वो है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अर्थमेटिक मीन की। तो सबसे पहली बात तो अर्थमेटिक मीन को जानने से पहले हमें थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्या है। ठीक है ना, हम जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, समांतर श्रेणी। सपोज मेरे पास कोई है, तो मेरे पास जैसे ये ए है, ए प्लस डी है, ठीक है, ए प्लस टू डी है, ए प्लस थ्री डी है। तो ये जो मेरे पास सीरीज है, क्या है भैया, ये जो मेरे पास सीरीज है ये किस में है भाई? ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में सीरीज है। अब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में सीरीज कैसे होती है भैया, ध्यान देना।
अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में जो सीरीज होती है वो कैसी होती है भाई? इनका जो होता है वो कॉमन डिफरेंस हमेशा क्या होता है? सेम होता है। भाई इसका कॉमन डिफरेंस निकालो तीन डी आया, इसका कॉमन डिफरेंस निकालो कितना आएगा? डी आएगा। इसका कॉमन डिफरेंस निकालो हमेशा क्या आएगा? डी। तो याद रखना जब कभी भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की बात की जाती है तो वहां पर जो टर्म्स होते हैं उन टर्म्स के बीच जो कॉमन डिफरेंस होता है वो हमेशा क्या होता है? सेम होता है। तो यहां पर वो चीज सेम है। तो अगर मैं मीन की बात करूं, जैसे मेरे पास ए बी मेरे पास किसमें है भाई, ये मेरे पास क्या दे रखा है, मेरे पास <coughs> दो टर्म दे रखे हैं, मुझे क्या निकालना है इसका, आ, इसका अर्थमेटिक मीन निकालना है। तो सिंपल आप क्या करोगे, A plus B by two कर दोगे। अगर मेरे पास तीन टर्म्स दिए हैं A comma B comma C, मेरे को निकालना होगा तो मैं क्या करूंगा, A plus B plus C by three कर दूंगा। मेरे पास चार टर्म दिए होंगे तो मैं क्या करूंगा, जैसे मेरे पास चार टर्म्स हैं A comma B comma C comma D, तो मैं क्या करूंगा, A plus B plus C plus D by four. Clear हुई बात? I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है ना, क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर है। तो अर्थमेटिक मीन ये रहा। बात करेंगे किसकी, ज्योमेट्रिक मीन की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे भैया, ज्योमेट्रिक मीन की बात करेंगे। तो ज्योमेट्रिक मीन हमारे पास क्या होता है, ज्योमेट्रिक मीन में क्या होता है भाई, देखो ए है, ए आर है, मेरे पास क्या है, ए आर स्क्वायर है, मेरे पास क्या है भाई, ए आर क्यूब, ठीक है ना। तो हमेशा जब कभी भी मैं इसको डिवाइड करूंगा तो हमेशा क्या निकल के आएगा, आर बने। मतलब देखो इसमें मल्टीप्लीकेशन हो रहा है बार बार आर का, मतलब आर बढ़ रहा है मल्टीप्लाई में। तो इस तरह की जो सीरीज होती है उसको हम क्या बोलते हैं, ज्योमेट्रिक, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन कहते हैं, यानी हिंदी में इसको हम बोलते हैं गुणोत्तर श्रेणी। क्या बोलते हैं, गुणोत्तर श्रेणी और ज्योमेट्रिक, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। अब यहां पर अगर मैं बात करूं ज्योमेट्रिक मीन जो होता है वो मेरे पास क्या होता है, ज्योमेट्रिक मीन मेरे पास होता है क्या, अंडर रूट में ए बी, ठीक है ना। अंडर रूट में क्या होता है भाई, ए बी होता है, याद रखिएगा। अगर मेरे पास दो टर्म्स है ए कॉमा बी तो इनका ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा, अंडर रूट ए बी। अगर मेरे पास ए बी सी तीन मेरे पास टर्म दे रखे हैं तो इनका जो ज्योमेट्रिक मीन होगा वो मेरे पास क्या होगा, cube root of A B C. अगर मेरे पास चार टर्म्स दिए हैं A comma B comma C comma D और मुझे क्या निकालना है, ज्योमेट्रिक मीन निकालना है, तो इसका ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा मेरे पास, fourth root of A B C and D. बात समझ में आएगी नहीं? इसका मेरे पास देखो, अब मैं अगर मैं बोल लूं मेरे पास एनथ टर्म है A B C D dot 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 N तक मेरे पास टर्म है, तो मेरे पास जी एम बराबर हो जाएगा क्या, nth root of A B C D dot dot dot, ठीक है ना, डॉट डॉट डॉट। बात समझ में आई कि नहीं? I hope आपको ये बात समझ में आई होगी, ठीक है, क्लियर हुई बात। ज्योमेट्रिक मीन ये रहा मेरे पास। करेंगे हार्मोनिक मीन की। हार्मोनिक मीन क्या है, अगर आपको एपी पता है तो आप हार्मोनिक सीरीज भी जानते हैं, ठीक है ना। अगर मैंने कहा दो टर्म है A comma one upon A और वन अपॉन बी किसमें हार्मोनिक मोशन मतलब हार्मोनिक सीरीज है, तो इसका हार्मोनिक मीन जो होगा वो मेरे पास क्या होगा भाई, ध्यान देना, हिंदी में इसको हरात्मक श्रेणी बोलते हैं। मेरे पास क्या हो जाएगा, twice of one upon A plus one upon B. क्या हो जाएगा, twice of one upon A plus one upon B, मतलब ये मेरे पास क्या बन गया, twice of A B upon में क्या आ गया, ए प्लस बी। बात समझ में आएगी नहीं?
यहां तक बात क्लियर है? I hope इतनी बात क्लियर है। ध्यान देना, बात करेंगे relation among arithmetic mean, geometric mean and harmonic mean. अब ये क्या है, व्हेन डेटा इज इक्वल. अगर मैं यहाँ पे बोलता मेरे पास दो टर्म है टू कॉमा टू, तो अगर मैं ए एम निकालूंगा अर्थमेटिक मीन तो मेरे पास क्या आएगा, two plus two by two, यानी कितना आ गया फोर बाई टू, यानी मेरे पास कितना आ गया टू। अगर मैं जी एम निकालूंगा तो क्या आ गया अंडर रूट में टू इंटू टू आ गया, तो ये मेरे पास कितना आ गया टू। एच एम निकालूंगा तो मेरे पास क्या आएगा twice of two into two upon में क्या आएगा भाई ए प्लस बी कितना हो गया दो दूना चार, तो चार से चार कैंसिल कितना आ गया दो। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर ए एम बराबर हो रहा है किसके, जी एम के बराबर हो रहा है किसके, एच एम के। तो आपसे कभी कभी ये पूछ लेता है कि ये तीनों आपस में बराबर कब होते हैं, जब सारे टर्म क्या होंगे आपस में बराबर होंगे। अर्थमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन कब बराबर होंगे, जब उनके ईच टर्म आपस में क्या होंगे भाई बराबर होंगे। अब बात को समझिएगा, यहाँ पर अगर मैं आपसे बोलूं जब डेटा इज नॉट इक्वल, जैसे मैंने ले लिया यहाँ पर मैंने ले लिया दो और चार ले लिया, ठीक है ना, तो ए एम मेरे पास क्या आएगा भाई, ध्यान देना, ऐसे ले लेता हूँ मैं, चार दूनी आठ नहीं लेता, मैं दो थोड़ा सा ऐसा डेटा ले लेता हूँ जो थोड़ा सा आसान सा हो, तो मैं दो ले लेता हूँ और आठ ले लेता हूँ, ठीक है ना। तो ए एम की अगर मैं बात करूँ तो ए एम मेरे पास क्या आएगा भाई two plus eight by two, है ना, आठ दो दस बटे दो कितना आ गया मेरे पास पाँच आ गया। जी एम निकालूंगा मैं तो जी एम मेरे पास क्या आएगा अंडर रूट में टू इंटू आठ यानी अंडर रूट में सोलह, यानी कितना आ गया मेरे पास चार आ गया। एच एम निकालूंगा मेरे पास क्या आ जाएगा भाई twice of A B, A B दो इंटू आठ अपॉन में ए प्लस बी, आठ और दो कितना हो गया दस, आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस बटे दस कितना आ गया मेरे पास थ्री पॉइंट टू। तो यहां से क्या निष्कर्ष निकाला, यहां से ये निष्कर्ष निकाला कि ए एम जो है वो सबसे बड़ा है, उससे छोटा जी एम है और उससे छोटा क्या है एच एम है। बात समझ में आएगी नहीं? तो एक रिलेशन तो हमारा ये ये है, ठीक है ना। ये कब का रिलेशन है, जब हमारे पास डेटा क्या होगा डिफरेंट डिफरेंट होगा, तब हमारे पास अर्थमेटिक मीन जो होगा वो सबसे बड़ा होगा, उससे छोटा मेरे पास ज्योमेट्रिक मीन होगा और सबसे छोटा मेरे पास क्या होगा हार्मोनिक मीन होगा। बात समझ में आएगी नहीं? आई होप आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है, क्लियर है। थोड़ा सा अब हम आगे बढ़ते हैं भाई, ध्यान देना। Relation among A M, G M and H M. तो भैया ये रिलेशन होता है मेरे पास A M into G M is equal to A M into H M is equal to G M square. कहने का मतलब क्या है, जो मेरे पास ज्योमेट्रिक मीन है, ध्यान दीजिएगा, ज्योमेट्रिक मीन है वो किसके बराबर होगा, अंडर रूट में A M into H M के, ठीक है ना, ये याद रखिएगा, इट इज इंपॉर्टेंट रिलेशन, ठीक है ना, क्लियर हुई बात। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, अब हम बात करेंगे मीडियन और मोड की। What is median and what is mode, ठीक है ना। सपोज मेरे पास क्या, देखो आप ये नहीं बोलोगे, देखो मीडियन मतलब क्या होता है, माध्यिका यानी मध्य का, ठीक है ना। मीडियन और मीन में बहुत डिफरेंस है। मीडियन मतलब होता है मिडिल वाला टर्म, ठीक है ना। मीडियन मतलब क्या होता है, मिडिल वाला टर्म। मीन मतलब होता है एवरेज। सपोज मेरे पास कोई डेटा है, मेरे पास लिखा है four seven three three five six four three three nine eight है मेरे पास, ठीक है ना। अब इतना लंबा मेरे पास डेटा है, तो अब हम यहाँ पे कैसे डिसाइड करेंगे कि मेरे पास मीन मीडियन क्या है, मीडियन क्या है। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक और टर्म ले लेता हूं मैं, मैंने ले लिया ग्यारह। अब सबसे पहले अगर आपको मीडियन निकालना है तो आप क्या करेंगे, इसको असेंडिंग ऑर्डर में लगाइए या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको क्या कीजिए, मैनेज कीजिए, ठीक है ना। या इसको आप क्या कीजिए, असेंडिंग ऑर्डर में कीजिए या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में कीजिए। तो हम भैया हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम बचपन से ही छोटे से बड़ा लिखते हुए आए हैं, तो हम वही करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे छोटा क्या है, तीन है। कितनी बार है, एक दो तीन चार, तो एक दो तीन चार बार तीन लिखा। उसके बाद मेरे पास चार है भाई, हमने लिख दिया चार। उसके बाद मेरे पास पाँच, उसके बाद है मेरे पास छः, उसके बाद मेरे पास सात है, फिर मेरे पास आठ है, फिर नौ है, और फिर मेरे पास क्या है, ग्यारह है। तो भैया हम क्या करेंगे, काउंट कर लेते हैं कितने नंबर है। ये देखो यहाँ पे हम काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। तो भैया ग्यारह है तो पाँच इधर के ले लो, तीन दो पाँच ये रहे, तीन दो पाँच ये रहे, मिडिल में कौन है, पाँच है, तो फाइव इज द मीडियन. क्या फाइव मेरे पास क्या कहलाएगा, मीडियन कहलाएगा। बात समझ में आएगी नहीं? फाइव मेरे पास क्या कहलाएगा, मीडियन। तो जो मिडिल वाला टर्म होगा उस मिडिल वाले टर्म को हम क्या बोलेंगे, मीडियन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, मीडियन। और जो टर्म सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है, क्या जो टर्म सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, मोड। तो भैया देखो यहां पर सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी दिख रही है आपको, थ्री की, तो थ्री इज मोड. बात समझ में आई कि नहीं? थ्री यहां पर क्या हो गया मेरे पास, मोड कहलाया। बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? What is median, what is mode, बात समझ में आई कि नहीं? देखो भैया मिडिल वाला जो टर्म होगा उसको हम बोलेंगे मीडियन, और जो मेरे पास क्या होगा, जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे मोड बोलेंगे। बात समझ में आएगी नहीं? अब देखो यहां पर ऐसा सीन था कि ना यहां पर नंबर ऑफ टर्म्स जो थे वो मेरे पास ऑड थे, तो हमें ये डिसाइड करना आसान था, ठीक है ना। ये मेरे पास क्या था, डिसाइड करना आसान था। अगर मेरे पास नंबर ऑफ टर्म्स मेरे पास इवन होते तो मैं क्या करता भाई, देखो सपोज मेरे पास कितना है, तीन चार पांच सात आठ नौ दस, तीन तीन छह एक सात, और मैंने ले लिया ग्यारह। सबसे पहले तो मेरे को इसको क्या करना होगा, असेंडिंग ऑर्डर या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में बनाना होगा। तो भैया ये तो ऑलरेडी क्या है, असेंडिंग ऑर्डर में है, तो इसको हमें बनाने की जरूरत नहीं है। तो आपको क्या करना है भाई, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, चार चार आठ है। तो यहां पे जो होगा वही मेरे पास क्या कहलाएगी, मीडियन कहलाएगा। भाई क्या कहलाएगा, मीडियन कहलाएगा। यहां पे कौन होगा, इन दोनों का एवरेज। क्या होगा, इन दोनों का एवरेज। इन दोनों का जो एवरेज होगा उसी को हम क्या कहेंगे, उसी को हम कहेंगे यहां पर मीडियन। आठ सात मेरे पास कितना हो गया, पंद्रह, पंद्रह का आधा हो कितना, साढ़े सात।
यहां पे आएगा वो मीडियन। बात समझ में आएगी नहीं? क्लियर है? और इसके लिए हम एक फॉर्मूला भी जानते हैं क्या, देखो आ याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो भी ठीक है। क्या, when number of terms are odd, जब नंबर ऑफ टर्म्स मेरे पास क्या हो, ऑड हो, तो मेरे पास मीडियन क्या होगा, n plus one by two th term, ठीक है ना। उसके बाद when number of data are even, जब नंबर ऑफ डेटा मेरे पास कैसा होगा, इवन होगा, तो n by two th term plus n plus one by two th term divided by two. Clear हुई बात? देखो यहां पर आप इसी फॉर्मूले को लगाओगे तो मेरे पास कितने टर्म्स हैं, चार चार आठ, तो eight by two th term है ना। और दूसरा मेरे पास क्या है भाई, ध्यान देना, n n by two plus one term, ठीक है ना। तो मेरे पास कितना है भाई, eight plus one, eight by two plus one है ना, n by two plus one term होगा ना मेरे पास। बात समझ में आएगी नहीं, जल्दी से बताओ, यहां तक बात क्लियर है? I hope इतनी बात आपको क्लियर है। तो ये मेरे पास कितना आएगा भाई, नाइन्थ टर्म, ठीक है ना। तो एट्थ टर्म, और देखो तो मेरे पास कितना आ गया भाई, देखो ध्यान, ये फोर्थ टर्म आ गया और ये मेरे पास क्या आ गया, फिफ्थ टर्म आ गया, एट बाई टू यानी फिफ्थ टर्म। तो नौ ग्यारह, चौथा और पांचवा टर्म, तो चौथा टर्म ये है, पांचवा टर्म ये है, इसका एवरेज करना था, हाफ कर दिया, वही चीज आई है। तो भैया यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, यहाँ पर मेरे पास क्या आ जाएगा, ये थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं, ये मेरे पास हो जाएगा कितना भाई, ये मेरे पास हो जाएगा n by two plus one term. Clear हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ेंगे हम थोड़ा सा, ठीक है ना। तो this is all about the thing. अब हमें क्या करना है, क्वेश्चंस करने हैं। तो हम आ चुके हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या लिखा हुआ है, what is the geometric mean of the variant which takes value two one zero two one two one two zero one, एक सौ दो, बीस, बारह, दो, एक, ये। तो टर्म्स कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो हमें क्या करना होगा, एट्थ रूट निकालना होगा। क्या करना होगा, एट्थ रूट निकालना होगा। और फिर हमें क्या करना होगा, सबके प्रोडक्ट करना होगा। दो सौ दस इंटू दो सौ एक इंटू एक सौ दो into twenty into twelve into two into one into zero. अब यहां पर अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो पूरा कट के क्या आ जाएगा, जीरो। तो आंसर कितना आ गया आपके पास, जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। ज्योमेट्रिक मीन निकालना था हमें, ठीक है, क्लियर हुई बात। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्या, what type of classification is needed to enumerate the female population of India. भैया अगर मुझे पॉपुलेशन कैलकुलेट करनी है तो मैं क्या करूंगा, सब जगह जाऊंगा, वहां पे सर्वे करूंगा, वहां का डेटा कलेक्ट करूंगा। तो डेटा किस रूप में होगा, वो नंबर्स के रूप में मैं कलेक्ट करूंगा। तो यहां पर जो हमारे पास जो आएगा, ज्योग्राफिकल डेटा से हमें कोई मतलब नहीं, उससे हमें कोई फर्क पता नहीं चलेगा। क्रोनोलॉजिकल डेटा से भी चीजें नहीं पता चलेंगी, क्वालिटेटिव से भी क्या लेना देना है, हमें लेना देना है किससे, क्वांटिटेटिव डेटा से लेना देना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, quantitative data. What type of classification needed to enumerate the female population India, it's quantitative. Clear? I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना। देखा, if the mean of, uh, variable x is m, then what is the mean of variable y is equals to, देखो देखो भाई, देखो लिखा हुआ मीन ऑफ वेरिएबल x कितना है, m है। तो भैया सिंपल सी चीज है, हमें क्या होगा, मीन ऑफ वेरिएबल y क्या हो जाएगा, x की जगह हम क्या रख देंगे, m रख देंगे। तो मेरे पास हो गया m minus four upon five, कितना आ गया, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है, कोई लेना नहीं, बस डेटा में परिवर्तन हो गया, कुछ नहीं आया, बड़ा आसान सा क्वेश्चन था हमारे पास आ गया कितना, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आ गया हमारी स्क्रीन पे। क्वेश्चन हमारे पास क्या लिखा है, if the mean of y and one upon y is m, then what is the mean of y cube and one upon y cube. ठीक है ना, क्या दे रखा है मेरे पास, y plus one upon y upon कितना दे रखा है, टू, किसके बराबर है भाई, m के बराबर है। इसको सॉल्व करोगे तो मेरे पास आ गया y square plus one upon में कितना आ गया, two y is equal to मेरे पास आ गया m। यहाँ तक बात क्लियर है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक बात समझ में आई कि नहीं, ठीक है। या फिर मैं इसको ऐसे बोल सकता हूँ, इसको ऐसे मत करो, ठीक है ना। ये मेरे पास क्या था भाई, मेरे पास था क्या, y plus one upon y is equal to m है, ठीक है ना, अपॉन में टू, तो y plus one upon y जो आ गया वो किसके बराबर आ गया, टू एम के बराबर आ गया। किससे बराबर आ गया, टू एम के बराबर आ गया। मुझे चाहिए क्या, y cube and y, मतलब मुझे ये चाहिए y cube plus one upon y cube upon में क्या चाहिए, टू, हमें इसकी वैल्यू चाहिए, ठीक है ना। What we want, we want this. तो इसको हम कैसे निकालेंगे बच्चे, ध्यान देना, what we are going to do. देखो भैया ये आ गया मेरे पास, हम क्या करेंगे, बोथ साइड क्यूब करेंगे, क्यूबिंग बोथ द साइड्स, ठीक है। जब हम ऐसा करेंगे तो बस क्या आ जाएगा, y plus one upon y का whole cube is equal to two m का होल क्यूब, ठीक है ना। तो ये मेरे पास क्या बना, y cube plus one upon y cube plus मेरे पास बचा three y plus one upon y is equal to मेरे पास आ गया एट एम क्यूब, कितना आ गया, एट एम क्यूब। यहाँ तक बात क्लियर हुई, I hope आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। अब मेरी बात को ध्यानपूर्वक सुनना। ये मेरे पास क्या बन गया भाई, y cube plus one upon y cube, ये मेरे पास हो गया थ्री, ये मेरे पास कितना हो गया भाई, एम हो गया भाई, ठीक है ना, is equal to मेरे पास कितना आ गया, एट एम क्यूब। क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। अच्छा सॉरी, ये दो टू वाई है, टू एम है, तो ये कुछ इस तरह से हो गया। तो मेरे पास क्या आ गया, y cube plus one upon y cube plus मेरे पास कितना आ गया, six m is equal to eight m cube.
ठीक है ना। तो मेरे पास क्या निकल के आ गया, y cube plus one upon y cube किसके बराबर आ गया, eight m cube minus six m, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं? I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब मुझे इसका एवरेज चाहिए तो मैं दो से इसको डिवाइड करूंगा, तो मैं इसको दो से डिवाइड करता हूं तो मेरे पास क्या आ गया, ये मेरे पास आ गया four m cube minus three m, या फिर आप एम कॉमन ले लीजिए तो यहाँ पर बचेगा four m square minus three, कितना आ गया m, four m square minus three, and this is the, this is the, this is the mean of y cube and one upon y cube. Clear? I hope इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो क्या लिखा हुआ है, the following observation have been arranged in ascending order, ठीक है। If the median of the data is this, then what is the value of x? हमें क्या बतानी है, वैल्यू ऑफ x की बतानी है। तो मेरे पास डेटा क्या क्या है देख लो, मेरे पास है 29, मेरे पास है 32, मेरे पास है 48, मेरे पास है 52, मेरे पास है x, मेरे पास क्या है x प्लस थ्री, मेरे पास है 71, मेरे पास है 75, मेरे पास है 80, मेरे पास है कितना 92, ठीक है ना। क्लियर हुई बात। तो सबसे पहले तो हम देख लेंगे इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस टर्म है। तो हम क्या करेंगे, एन बाई टू एथ टर्म देखेंगे, यानी पांचवा टर्म और छठा टर्म। तो पांचवा टर्म मेरे पास कौन सा है, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। और सिक्स टर्म मेरे पास क्या है ये। तो हमारे पास क्या होगा, इसका एवरेज जो होगा वो किसके बराबर होगा, 61.5 के बराबर। यानी यहां पर अगर आप निकालने की कोशिश कीजिएगा तो आ गया x plus x by three upon में कितना आ गया टू, किसके बराबर मेरे पास 61.5 के। क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर है। तो ये मेरे पास हो गया two x plus three is equal to मेरे पास कितना आ गया, पाँच दूनी दस, कैरी कितना होगा एक, दो दूना चार, एक पाँच आ गया, और छः दूनी बारह आ गया, एक सौ पच्चीस आ गया। यहाँ तक बात क्लियर हुई, एक सौ पच्चीस ही आएगा ना भाई। देखो सिंपल सी चीज़ है, दो से करोगे तो ये दो गया और पॉइंट फाइव हो गया दो, है ना, पॉइंट फाइव हो गया वन, मल्टीप्लाई से गिरा मैंने, देखो सिक्सटी वन पॉइंट फाइव में अगर दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच दूनी दस हो गया, कैरी कितना हो गया एक, दो एकम दो एक तीन हो गया, छः दूनी बारह, एक सौ तेईस होगा, सॉरी शक्तिमान, कितना होगा भाई एक सौ तेईस, ठीक है। तो टू एक्स बराबर कितना आ गया वन ट्वेंटी थ्री माइनस कितना आ गया थ्री, तो टू एक्स बराबर कितना आ गया वन ट्वेंटी आ गया, टू बराबर आ गया, एक्स बराबर आ गया सिक्सटी। क्लियर हुई बात, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास यहाँ पे sixty. Then what is the value of x is sixty. Clear हुई बात, I hope आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। इकसठ अगर मैं बोलूँगा तो हाँ ठीक है, कितना आ गया sixty, sixty the right answer, यानी option number B. Next question की हम बात करते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, लिखा है आपके सामने क्या, diagrammatically representation of data includes which of the following, ठीक है, कहां कहां पे डायग्राम्स आते हैं। तो अगर मैं बात करूं तो भाई बार ग्राफ एक हिसाब से मेरे पास क्या है, डायग्राम से ही शो होता है।
के खिलाफ से, मतलब मेरे हिसाब से क्या होता ही है, पाई, पाई डायग्राम भी है, पिक्टोग्राम भी है भाई। तो select the correct answer using the given below. तो भैया तीनों के तीनों हैं मेरे पास, तो वन कौन सा आ जाएगा, वन कॉमा टू कॉमा थ्री, ठीक है, तीनों के तीनों आ जाएंगे। 2019 में पूछा भी गया ये क्वेश्चन, ठीक है ना, तो कितना आसान सा था, पता चल गया होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो डायरेक्शन दे रखी है, डायरेक्शन क्या है देख लेते हैं। लिखा हुआ है consider the following for the next two items that follows, ठीक है ना, ठीक है, दो आइटम्स के लिए कलेक्ट ऑल द सीक्वेंस, मतलब दो हैं मेरे पास इस तरह के, ठीक है ना, इससे रिलेटेड लिखा collect the all sequence of five consecutive integers such that their product is equal to one of these integers, ठीक है ना। Let x be the collection of all the possible such sequence, let p the smallest integer and q be the largest integer occurring in the sequence, ठीक है। तो हमें बताना क्या है, how many such sequence of five consecutive integers are possible. देखो भैया सबसे पहली चीज तो अगर हम यहाँ पे आपसे बात करें तो हम क्या कहा चाहते हैं, collect all the sequence of five consecutive integers such that their product is equal to one of these integer. तो भैया देखो सबसे पहली चीज तो ऐसा होना बहुत क्या है, रेयर है, और होगा कब, देखो एक नंबर ऐसा होता है जिसमें हम किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई करें तो हमेशा वही नंबर आता है। कौन सा नंबर है वो, वो नंबर है कौन सा, जीरो। वो नंबर क्या है, जीरो, ठीक है। तो भैया सुनो हमारी बात, ठीक है ना। अब यहां पर अगर हम आपसे बात करें तो हम क्या ले सकते हैं, हमको इंटीजर्स की बात करनी है। इंटीजर्स क्या होते हैं, माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी तक जितने भी नंबर्स होते हैं दे ऑल आर इंटीजर्स. वो सबके सब मेरे पास क्या होते हैं, वो सबके सब इंटीजर्स कहलाते हैं। तो हमें यहां पर पांच इंटीजर्स लेने हैं। तो भैया मैं पहले से उठा लेता हूं, मैंने ले लिया minus four, minus three, minus two, minus one और जीरो। क्या ले लिया मैंने, जीरो ले लिया। बात समझ में आई? इनका मैं अगर प्रोडक्ट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, ठीक है ना। अब देखते हैं ऐसे कितने, अ, कंटिन्यूअस सीक्वेंस है हमारे पास। तो भाई देखो ये रहा, उसके बाद अगर मैं बोलूं minus three, minus two, minus one और जीरो, और मेरे पास आ गया वन, ठीक है ना। इसका भी प्रोडक्ट करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, जीरो। और ये सीक्वेंस है भाई, ये सीक्वेंस में है। इसी तरह मैं बोलूंगा minus two, minus one, zero, comma one, comma two, इसका भी प्रोडक्ट किया जाएगा तो जीरो आएगा, और ये भी एक कंटिन्यूस सीक्वेंस में है। चलो मैं माइनस वन लूंगा, मैं लूंगा जीरो, मैंने लिया वन, मैंने लिया टू, मैंने लिया थ्री, ठीक है ना, पांच हो गए मेरे पास। इसका प्रोडक्ट किया तब भी जीरो आया। अब मैंने लिया जीरो, ठीक है ना, मैंने वन, मैंने टू, मैंने थ्री और मैंने फोर लिया, तो भी प्रोडक्ट आया जीरो। अच्छा, अब जैसे ही मैं सीक्वेंस चेंज करूंगा तो मेरे पास जीरो आना बंद हो जाएगा। मतलब आपको दिख रहा है केवल ये पांच ऐसे सीक्वेंस हैं, कंजुगेटिव सीक्वेंस हैं, जिनका हम मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने पे क्या आता है, जीरो आता है। क्या आता है भाई, जीरो आता है। बात समझ में आएगी नहीं? तो कितने, how many such sequence are possible? तो भाई देखो सिंपल ही चीज है, पांच दिख रहे हैं आपके पास। How many such sequence are of five consecutive integer are possible? तो यहां पर आ गया मेरे पास फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हुई बात? ऑप्शन नंबर डी हमारा यहां पर क्या हो चुका है, करेक्ट हो चुका है। क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की, इसी से रिलेटेड है। क्या पूछा गया है, what is the arithmetic mean of P and Q? तो देख लेते हैं पहले पी क्या है, क्यू क्या है। Let P be the smallest integer, ठीक है ना, पी जो है स्मॉलेस्ट इंटीजर है, and Q be the largest integer, और क्यू जो है वो मेरे पास क्या है, एक लार्जेस्ट इंटीजर है। तो भैया बताओ what is the arithmetic mean of P and Q? तो भैया देख लो, सबसे छोटा इंटीजर यहाँ पे कितना है, माइनस का फोर, और सबसे बड़ा इंटीजर कितना है मेरे पास, फोर है, ठीक है। सबसे छोटा इंटीजर यानी पी मेरे पास ये आ गया, क्यू मेरे पास कितना आ गया ये। तो मुझे क्या निकालना है, इसका अर्थमेटिक मीन निकालना है, मतलब दोनों को जोड़ के हाफ कर देना। तो मेरे पास हो गया minus four plus four divided by two, तो जीरो आ गया। कितना आ गया, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। I hope आपको इतनी बात क्लियर है। अब बात को समझो, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। लिखा हुआ है मेरे पास, देखो एक छोटा सा टेबल दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, square diagram are drawn to represent the following data. Data दिया हुआ है, कंट्रीज दे रखी है मेरे पास, पाकिस्तान है, इंडिया है, म्यांमार है और मेरे पास चाइना है, जिनका लेबर प्रोटेक्शन दिया हुआ है किसमें, रुपए में कितने, छत्तीस रुपए, इक्यासी रुपए, पच्चीस रुपए और सौ रुपए, ठीक है ना। बात को समझिएगा। देखा, using the scale one centimetre square is equal to twenty five rupees, what is the length of representative, लिखा हुआ है representative square of for the India. तो भैया देखो यहां पर अगर मैं बोलूं तो वन सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर कितना है हमारे पास, पच्चीस रुपए है, है ना। तो अगर एक रुपए की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, एक रुपए की हम बात करेंगे तो, तो ये मेरे पास कितना हो जाएगा, one upon twenty five centimetre square, ठीक है ना। हमें इंडिया की बात करनी है तो रुपए कितने हैं, एटी वन। तो भैया ये मेरे पास कितना आ जाएगा, एटी वन अपॉन में ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये मेरे पास एरिया आ गया है। तो मुझे लेंथ चाहिए होगी, तो मैं लेंथ करने के लिए क्या करूंगा भाई, इसका अंडर रूट निकाल दूंगा, ठीक है। तो मेरे पास कितना आ गया, नाइन बाई फाइव, कितना आ गया, नाइन बाई फाइव यानी कितना आ गया, वन पॉइंट एट सेंटीमीटर। कितना आ गया, वन पॉइंट एट सेंटीमीटर, यानी कि आ गया मेरे पास कितना, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर हुई बात? यहाँ पे क्या करेक्ट हो गया, Option number A is correct here. ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ गया है, देखो क्या लिखा हुआ है। An average Indian family allots its monthly income under different heads of as item. ठीक है ना, लिखा हुआ है फूड दे रखा है, परसेंटेज शेयर दे रखे हैं सब जगह। लिखा हुआ a pie diagram of this data is to be drawn, what is the value of x if the angle which the sector represent saving makes a central centre is 36 degree. ये 36 डिग्री है डिग्री में। देखो सबसे पहली चीज तो ये सारी चीजें क्या है, परसेंटेज में है। इसमें भैया परसेंटेज में है, देखो यहाँ लिखा हुआ है। और एक याद, एक चीज याद रखिएगा, कभी भी कोई चीज अगर कंप्लीट है, अगर इसका पूरा पूरा हाउस होल्ड कंप्लीट है तो भैया ये टोटल डिग्री में 360 होगा और परसेंटेज में मेरे पास क्या होगा, ये 100% होगा। ठीक है ना, अगर ये कंप्लीट है तो ये कंप्लीट अगर डिग्री में बात की जाए तो ये 360 डिग्री होगा, अगर परसेंटेज में बात की जाए तो 100% होगा, है ना जी। तो यहां पर अगर मैं आपसे बात करूं तो 100% यहां पे किसके बराबर है, 360 डिग्री के। ठीक है, तो अगर मैं बोलूं 10% किसके बराबर होगा, 36 डिग्री के। तो कुछ नहीं करना है आपको, 36 की बात करनी थी तो 36 डिग्री किसके बराबर है यहाँ पे, अभी देख लेते हैं किसके बराबर आता है, ये कितना बचता है। ठीक है ना, 1% मेरे पास किसके होगा, कभी भी आ जाए तो 1% होता है 3.6 के। अब देखो इस सबको जोड़ो, ठीक है ना, सबको जोड़ो और 100 में से घटाओ। 100 में से घटाने के बाद जो मेरे पास परसेंटेज में वैल्यू आएगी वही 36 के बराबर होगा। ठीक है, तो मेरे पास ध्यान देना, ये मेरे पास कितना आएगा, 40 और 45, 40 और 15 कितना हो गया मेरे पास, ओके 55, कितना हो गया 55। या फिर मैं ऐसे कर सकता हूँ, देखो या फिर मैं ऐसे कर सकता हूँ, 15 12 होता है 27, ठीक है ना, इतना तो मुझे पता है। और 40 और 23 मेरे पास कितना हो गया भाई, हाँ पंद्रह और सत्ताईस, सॉरी सत्ताईस हो गया तो तेईस और जोड़ दो, कितना हो गया पचास, पचास में चालीस जोड़ो कितना हो गया नब्बे, तो बचा कितना दस परसेंट, ठीक है ना। तो अगर आप ये भी नहीं होता तो आप एक्स बराबर दस परसेंट भी डायरेक्टली बोल सकते थे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर क्या है, करेक्ट है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, मतलब ये जो है ना ये आपको <coughs> भ्रमित करने के लिए कहा गया है, तो परसेंटेज में तो ये यही, यही होगा, ठीक है ना, ठीक है, क्लियर है बात समझ में, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है ना, ठीक है। From a series of 50 observation an observation with value 45 is dropped but the mean remains the same, what was the 50 of observation. देखो तुम इसे एवरेज के क्वेश्चन की तरह समझो, ठीक है ना। सपोज अगर मैं बोला 10 नंबर है, उनका एवरेज 35 है, ठीक है ना, एक नंबर है जो 35 वाला है वो चला जाता है, तो बचे हुए का 9 का एवरेज क्या होगा, वो 35 ही होगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही, क्लियर है भाई। अगर सेम एवरेज वाला कभी भी ग्रुप से निकल कर जाता है या फिर सेम एवरेज वाला आता है तो एवरेज में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है।
तो यहाँ पर भी सेम चीज है, क्या लिखा है, from a series of 50 observation and observation value 45 is dropped away, dropped but the mean remains the same, मतलब एवरेज में कोई चेंज नहीं होता। तो भैया अगर 45 वाला आए जा ही रहा है तो एवरेज में कोई चेंज नहीं हुआ है, है ना। तो भैया देखो सबसे पहली चीज तो यहाँ पर हमारे पास क्या हुआ, देखो लिखा हुआ है from a series of 50 observation and observation with value 45 is dropped but the mean remains the same, what is the mean of 50 observation. तो भैया देखो सिंपल ही चीज है, ऐसा कब होता है जब <coughs> एवरेज के बराबर वाला जाता है और एवरेज के बराबर वाला आता है। तो 45 वाला गया है मतलब एवरेज जो है वो कितना है हमारे पास 45 ही है। ठीक है, बात समझ में आएगी नहीं, क्लियर है, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? या फिर आप इसे सॉल्व करके भी देख सकते हो, लेकिन अगर आपको ये चीज पता है, आपने अगर एवरेज वाला लेक्चर नहीं देखा है तो एक काम कीजिएगा, एवरेज वाला लेक्चर जरूर देखिएगा, अंडरस्टैंडिंग बहुत बेहतर हो जाएगी तुम्हारी। ठीक है, क्लियर हुई बात? तो आंसर कितना आया, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये मेरे पास दे रखा है क्या, consider the following data, consider the following for the next four items, ठीक है ना, ठीक है, the following, uh, लिखा हुआ है, uh, that follow, ठीक है ना, लिखो, लिखो सिंपल सी चीज है, direction, consider the following for, ठीक है ना, कंसिडर द फॉलोइंग, बस इतना लिखो, इसका कोई मतलब नहीं, ठीक है ना, क्लियर है। Uh, the following bar chart gives the production of cars by three different companies X, Y and Z in different years. The percentage increase in the total production of car from 2014 to 2018 की बात हो रही है। तो देखो ये मेरे पास से क्या है, एक बार ग्राफ है, ठीक है ना, जो भी आप बार <laughs> बार ग्राफ है देखो, या हिस्टोग्राम भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये मेरे पास एक डेटा दिया हुआ है, देखो ध्यान देना, ये मेरे पास जो है ये दिया हुआ है एक्स, ये वाली जो है ये मेरे पास है वाई, और ये मेरे पास क्या है भाई जेड है। बात को समझना, लिखा हुआ है the percentage increase in the total production of cars from 2014 से 2018। तो 2014 में देखो मेरे पास प्रोडक्शन कितना है, ये है मेरे पास 300, ये है मेरे पास 200, ये है मेरे पास कितना 500, ठीक है। यहां पर आते हैं 2018 में हम आते हैं, तो 2018 में मेरे पास क्या है, ये है मेरे पास कितना भाई 700, ये कितना है मेरे पास 700, ठीक है। ये मेरे पास है कितना 800, और ये मेरे पास कितना है 500, ठीक है। तो ये कितना हो गया 1000 हो गया, और ये मेरे पास कितना हो गया भाई, ये आठ सात पंद्रह, पंद्रह पाँच कितना हो गया बीस, ये हो गया 2000, ठीक है ना। तो भैया पहले था 1000, अभी कितना हो चुका है 2000, तो इंक्रीमेंट हुआ है, कितने का इंक्रीमेंट हुआ है देखो भैया, 1000 से 2000 हो रहा है ना, क्या हो रहा है 1000 से 2000 हो रहा है, तो कितने का इंक्रीमेंट हुआ भैया, 1000 का इंक्रीमेंट हुआ, और ये 1000 का इंक्रीमेंट किस पे ही होगा, 1000 पे होगा। परसेंटेज में चाहिए तो इंटू हो गया 100, कितना आ गया मेरे पास 100%। बात समझ में आई कि नहीं?
कितना आ गया? ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर क्या हो गया है, करेक्ट हो गया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है, direction, consider the following, for the, consider the following लिखेंगे बस, द फॉलोइंग, ठीक है वही चीज है। In which year was the percentage increase in production of cars minimum as compare to its previous year, ठीक है। क्या बोला गया है भाई, किस वर्ष में percentage increase in the production of cars वो सबसे कम है पिछले साल की तुलना में, ठीक है ना। तो भैया देखो सबसे पहली चीज तो यहां पर हमने देखा था, अभी हमने देखा यहां पर प्रोडक्शन कितना है 1000 का, यहां पर हमने प्रोडक्शन देखा है 2000 का, ठीक है। अब इधर की मैं बात करूं, ये मेरे पास है 400, ठीक है, ये मेरे पास कितना 300, ये मेरे पास कितना है 500, तो मेरे पास ये कितना हो गया भाई 5 4 9 3 1200, तो ये वहां पर कितना आ गया 1200 आ गया, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर हुई, आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। अब यहां पर अगर मैं बात कर लूं तो ये मेरे पास कितना है 500, ठीक है, ये मेरे पास कितना है 400, ठीक है, और ये मेरे पास है 600, है ना, 6 4 10 5 कितना हो गया 1500। तो यहां पर जो मेरे पास आ गया ये कितना आ गया 1500, ठीक है, बात समझ में आई, इतनी बात क्लियर। यहां पर जब मैं आऊंगा तो मेरे पास 600 रहा, ये मेरे पास कितना रहा 400 रहा, ठीक है, ये कितना है 400, और ये मेरे पास कितना है 700, ठीक है ना। 6 7 होता है 13, 13 4 में जो अगर देखो 7 6 हो गया 13, 13 में अगर हम 4 जोड़ेंगे तो कितना हो गया 17, कितना हो गया 13 में 4 जोड़ोगे तो कितना हो गया 17, तो ये मेरे पास हो गया 1700, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं? आपसे पूछा क्या गया है कि in which year was a percentage increase in production was minimum as compare to the previous year. तो 2015 की बात करेंगे तो यहां चेंज कितना हुआ है 200 का, 200 का चेंज किस पे होगा 1000 पे होगा, परसेंटेज में चाहिए तो इंटू हंड्रेड, तीन जीरो से तीन जीरो कटा तो यहां पर मेरे पास कितना आ गया 20% का इंक्रीमेंट ओनली, ठीक है ना। 2015 की बात करें, 2016 की बात करेंगे तो पंद्रह बारह सौ से कितना हो रहा है 1500, तो 300 का इंक्रीमेंट है कितने पे 1200 पे, 300 का इंक्रीमेंट है कितने पे 1200 पे, 300 का इंक्रीमेंट है 1200 पे, परसेंटेज में चाहिए तो इंटू हंड्रेड हो गया, 3 से काटा 100 आ गया, 0 से 0 कट गया, और 3 चौके 12 तो 4 से काटेंगे कितना आ गया 25। तो यहां पर जो इंक्रीमेंट हुआ कितना हो गया 25%, ठीक है ना। तो यहां पर तो 20 का हो रहा है, यहां पर मेरे पास 25 का हो रहा है, अब सत्रह की बात कर लेंगे तो भैया सत्रह कहाँ से जाएगा, सोलह सौ से सत्रह, तो दो सौ का इंक्रीमेंट यहाँ पे भी है, दो सौ का इंक्रीमेंट है, और ये दो सौ का इंक्रीमेंट किस पे होगा, पंद्रह सौ पे होगा, इंटू हो गया हंड्रेड। डबल जीरो से डबल जीरो कटा, पाँच से काटेंगे, पाँच तिया पंद्रह आ गया, पाँच दूनी दस आ गया, ठीक है ना। तो दो दूनी मेरे पास कितना आ गया चालीस, चालीस बटे कितना आ गया तीन, तो यहाँ पे करेंगे तेरह तिया उनतालीस, thirteen point three three something, कितना थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री समथिंग, ठीक है ना। क्लियर हुई बात, डबल जीरो है। अब यहाँ से यहाँ कितना इंक्रीमेंट है, तीन सौ का, तीन सौ का किस पे होगा, सत्रह सौ पे। परसेंटेज में चाहिए तो इंटू हंड्रेड हो गया, डबल जीरो से डबल जीरो हो गया, सत्रह से करेंगे तो सत्रह एकम मेरे पास हो जाएगा सत्रह, है ना, सत्रह एकम सत्रह हो गया, दस में से तीन सात गया कितना बचा तीन, कितना गया तेरह, दो सत्रह छक्का एक सौ दो, है ना, सत्रह सत्ते सेवनटीन परसेंट समथिंग। यहाँ पे कितना हो रहा है भैया, सेवनटीन परसेंट समथिंग हो रहा है। क्लियर है बात भाई, देखो सिंपल चीज है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ सब हमने देखा, यहाँ से यहाँ कितना हो रहा है भैया, सत्रह परसेंट के समथिंग हो रहा है। मतलब हमारे पास जो आंसर आएगा मिनिमम पूछा है ना, तो भैया दो हज़ार सत्रह है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, देख लेते हैं। लिखा if the median of the distribution what is the value of x, ठीक है ना। मीडियन दे रखा है कितना आठ, तो मीडियन जो होता है वो क्या होता है भैया, मिडिल वाला टर्म होता है। क्या होता है, मिडिल वाला टर्म। तो देख लेते हैं यहाँ पर क्या है मेरे पास। पहले हम इसे असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे, तो हमारे पास है वन है, थ्री है मेरे पास, फाइव है, सेवन है, नाइन है, एक्स है, पंद्रह है और सत्रह है। तो भैया ये ऑलरेडी किसमें है, असेंडिंग ऑर्डर में है, ठीक है। तो हमें वैल्यू ऑफ एक्स चाहिए होगी। तो भैया देखिए सबसे पहले टर्म्स कितने हैं देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है ना, आठ टर्म है। तो हमें मिडिल वाला टर्म चाहिए, तो आठ है तो मेरे को क्या करना होगा, n by two, n by two यानी कितना आ गया फोर, और फोर और फिफ्थ टर्म, तो एक दो तीन चार और ये पाँच, ये मेरे पास क्या है, <laughs> यहाँ पर जो होगा मेरे पास मीडियन होगा, ये मतलब मेरे पास यहाँ पर आठ मीडियन आएगा। तो बहुत ऑब्वियस सी बात है, x की जो वैल्यू है वो क्या हो सकती है, नौ के बराबर है या नौ से बड़ी है या पंद्रह के बराबर है या पंद्रह से छोटी है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात, ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर क्या हो गया है, करेक्ट हो गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या लिखा हुआ है, set A B and C contains five numbers each, ठीक है। The median of number is these sets are three, eight and eleven. What is the median of combined fifteen number of three sets? देखो भैया सबसे पहली चीज तो हमें <clears throat> क्या देने दे रखा है, देखो भाई sets A B and C contain five numbers each, ठीक है ना, सब में कितने हैं, पांच पांच नंबर है। The medians of the numbers of these set are three, eight and eleven. Medians दे रखी है, अगर मीन होता तो हम कुछ कह सकते थे, ठीक है ना।
What is the median of the combined 15 of these three sets? तो भैया ये हम कैलकुलेट नहीं कर सकते, अगर हमारे पास डेटा होता तो मैं हम कर सकते थे, बट यहाँ पे डेटा गिवन नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पर मीन पूछता तो हम मीन जरूर बता सकते थे, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पर हम मीडियन नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते? बिकॉज मीडियन होता क्या है, मिडिल वाला टर्म है। तो हमें ये नहीं पता है कि ए में कौन से नंबर है, बी में कौन से नंबर है और सी में हमारे पास कौन से नंबर है, ठीक है ना। तो हमें ये बिल्कुल नहीं पता है। हम ये बता सकते हैं कौन सा टर्म हो सकता है, लेकिन हम ये नहीं बता सकते कि क्या होगा, ठीक है ना। तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सिक्सटीन्थ नंबर। अभी मेरे पास लिखा है भाई डायरेक्शन दे रखा है, डायरेक्शन फॉर द नेक्स्ट, ठीक है, डायरेक्शन uh, ये लिखा हुआ है। Consider the following data with regard to the different type 1 2 3 4 of multivitamin tablets production in the company, ठीक है ना, multivitamin tablets production in a company in lakhs. The ratio of percentage drop in the production of 2004 compared to 2001 to that in 2000 to 2001, ठीक है ना। तो भैया सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कितना कितना सीन है। तो हम बात करेंगे किसकी, 2004 की पहले बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे कितना होगा, एक दो दो सौ तीन सौ, ये रहा, ठीक है। फिर जोड़ेंगे आठ एक नौ, नौ आठ कितना हो गया सत्रह, सत्रह में अगर हम नौ जोड़ेंगे तो हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस और एक हो गया सत्ताईस, दो सौ सत्तर, ठीक है। पाँच दस पंद्रह, ठीक है, मेरे पास आ गया पाँच सात एक आठ पाँच, पाँच सौ पिचासी आ गया, ये कितना आ गया पाँच सौ पिचासी आ गया। बात करेंगे 2001 की, तो दो तीन चार पाँच, पाँच सौ तो ये रहा, ठीक है ना। उसके बाद मेरे पास है पाँच, आठ और पाँच कितना हो गया तेरह हो गया, तेरह में छः जोड़ा तो उन्नीस हो गया, तो एक सौ नब्बे ये हो गया, और मेरे पास पाँच है तो मेरे पास कितना आ गया छः सौ पंचानवे। दो हज़ार मेरे मेरे पास कितना आ गया छः सौ पंचानवे, ठीक है। उसके बाद मेरे पास है दो हज़ार, तो दो हज़ार कितना है देखो <laughs> मेरे पास सौ रहा, आठ और छः हो गया चौदह, चौदह सात मेरे पास हो गया इक्कीस, इक्कीस में नौ जोड़ा मेरे पास आ गया तीस, तीस, तीस और सात सैंतीस यानी तीन सौ सत्तर ये रहा, और सौ हो गया चार सौ सत्तर, कितना हो गया चार सौ सत्तर यानी चार सौ पिछहत्तर हो गया, ठीक है ना। कितना आ गया चार सौ पिछहत्तर आ गया। अब आपसे पूछा क्या गया है, the ratio percentage drop in total population production in 2004 compare to 2001। तो भैया देखो यहाँ पे चेंज क्या है भाई, 2001 से 2004 के बीच में कंपैरिजन क्या है, तो मेरे पास है 585 है ये, और वो मेरे पास कितना है भाई 695। तो ये हो गया जीरो, ये मेरे पास हो गया एक, ये हो गया 110। तो 110 अपॉन में कितना आ गया भाई देखो, ये मेरे पास हो गया 695। क्लियर है बात? आई होप इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। उसके बाद मेरे पास क्या है भैया, ध्यान देना, उसके बाद मेरे पास क्या है।
उसके बाद मेरे पास है 2000 से लेके 2001 तक, ठीक है ना। तो देखो भाई यहाँ पे अगर मैं बात करूंगा तो ये मेरे पास है छः सौ पंचानवे, ठीक है, और ये मेरे पास कितना है चार सौ पचहत्तर, ठीक है ना, जीरो हो गया, ये हो गया दो, दो सौ बीस हो गया, ठीक है। तो ये मेरे पास 220 का ड्रॉप है, इस पे छः सौ पंचानवे पे, तो ये से ये कैंसिल आउट, कितना आ गया एक रेशियो दो, कितना निकल के आ गया मेरे पास वन रेशियो टू, कितना निकल के आ गया वन रेशियो टू, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर क्या हो गया है, करेक्ट हो गया। Option number C is correct here. Clear है? आई होप इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है। अब मेरे पास ये पाई चार्ट दे रखा है, क्या दे रखा है भाई, पाई चार्ट, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है, डायरेक्शन है कंसिडर द फॉलोइंग, ठीक है ना, ठीक है ना, कंसिडर द फॉलोइंग लिखा हुआ है भाई, ध्यान देना। कितने क्वेश्चन है इसके, ठीक है, देखो लिखा हुआ है the direction consider the following, लिखा हुआ the following pie chart shows the percentage of different categories A B C D E N F of employees in company in the 2009 to 2020, ठीक है ना। The total number of employees were 4000 in 2009, कितने हैं यहाँ पर 4000 है, ठीक है, एंड ठीक है ना, एंड 2000 ये कितने हैं 5000 है, ठीक है, कितने हैं भैया 5000 है। तो आपसे पूछा गया है there are two categories of employees in 2009 in whose two whose total strength remain the same in 2020, what is these two categories. तो भैया देख लेते हैं क्या क्या है। दो कैटेगरीज हैं जिनका क्या है कि सम बराबर है भाई, क्या स्ट्रेंथ बराबर है। तो बी और सी देख लेते हैं यहाँ पर, तो बी और सी कितना है, बी और सी है यहाँ पर 16% है, और बी और सी यहाँ पर अगर हम देख लेते हैं कितना है इक्कीस परसेंट, ठीक है ना। तो बट ऑब्वियस सी बात है <laughs> इक्कीस परसेंट इसका ज्यादा होगा तो पहला तो ऑप्शन अपने आप खारिज हो जाता है, बिकॉज आपसे क्या पूछा गया, सेम पूछा गया, तो सेम तो नहीं बनने वाली। सोलह चौको चौसठ हो गया, इक्कीस पच्चे ज्यादा हो गया। ई और ए की मैं बात कर लूंगा, ई है मेरे पास सत्ताईस और ए मेरे पास कितना है बीस, तो ये हो गया फोर्टी सेवन परसेंट, ठीक है। और ई और ए की मैं यहाँ पे बात करूंगा तो ई मेरे पास है सत्ताईस और ये है मेरे पास बाईस, तो ये भी ज्यादा है, ये भी कभी बराबर नहीं हो सकती। इधर वाली वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए, उधर वाली वैल्यू कम होनी चाहिए, तभी बराबर हो पाएगा, वरना बराबर नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। क्लियर हुई बात। यहां पर ई और एफ ले लेता हूं मैं, तो ई और एफ मेरे पास कितना हो गया, सात दो नौ हो गया, दो दो चार हो गया, उनचास। और ई और एफ यहां पर अगर मैं लूं तो मेरे पास कितना हो गया, सात एक आठ दो दो चार, यहां पर हम देख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे उनचास इंटू चार हो जाएगा, कर देते हैं हम, नौ चौको छत्तीस का छह, कैरी कितना हो गया तीन, ठीक है ना। चार चौको सोलह, सोलह में तीन अगर हम जोड़ेंगे तो मेरे पास हो गया उन्नीस। यहां पर क्या कुछ ऐसा होगा, नहीं होने वाला है। आठ पंच चालीस कैरी कितना हो गया चार, ठीक है ना, आ, चार पच्चे बीस, सी एंड डी ले लेते हैं, जरा देख लेते हैं हम सी एंड डी का। दस पंद्रह हो गया मेरे पास पच्चीस परसेंट है ना, और यहाँ पर सी डी मेरे पास कितना हो गया, आ बीस हो गया। तो भैया यहाँ पर हो गई हैं चीज़ें क्या, पच्चीस चौके हो गया सौ, बीस पच्चीस हो गया सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर करेक्ट है। जब हमने तीन काट ही दिए हैं तो बट ऑब्वियस सी बात है अपने आप चौथा हो जाएगा, और यहाँ पर चौथा ही है। क्लियर हुई बात? तो option number D is correct. ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है ना, in which of the following categories of employees the percentage change of number of employees in 2020 was maximum maximum as compare to 2019। तो भैया हम केवल चार कैटेगरी की हम देख लेते हैं, हमारे पास बहुत सारी कैटेगरी हैं, ए बी सी और डी की मैं बात करूंगा। परसेंटेज चेंज की बात हो रही है, तो भैया ए में मेरे पास कितना है, यहाँ पे सबसे पहली चीज़ तो ये मेरे पास कितनी है, उहू, इसमें चार हज़ार है, और इसमें मेरे पास कितना है भाई, पाँच हज़ार है। तो यहाँ पर मेरे पास एक परसेंट कितना होगा, चालीस, और यहाँ पर एक परसेंट कितना होगा, पचास। ठीक है, क्लियर हुई बात? तो बात को समझो, एक ही बात करेंगे तो मेरे पास बीस परसेंट है, तो मेरे पास हो गया आठ सौ, है ना भाई, चार दूनी आठ सौ। यहां पर मेरे पास कितना होगा, बाईस पच्चीस कितना हो गया भाई, एक सौ दस, है ना, नहीं वेट फॉर अ मिनट, ग्यारह सौ हो जाएगा। बाईस इंटू पचास करेंगे तो पाँच दूनी दस हो गया, कैरी कितना हो गया एक, पाँच दूनी दस एक ग्यारह, कितना गया ग्यारह सौ। तो यहाँ पर बस आठ सौ से हो रहा है ग्यारह सौ, कितने का चेंज है भाई, आठ से आठ तीन ग्यारह, तीन सौ का चेंज आठ सौ पे, यानी थ्री बाई एट, यानी thirty seven point five percent का चेंज है। ठीक है, कितने का चेंज है, thirty seven point five percent का इसका चेंज है। ठीक है, उसके बाद मैं बी ले लूंगा, तो बी मेरे पास है यहाँ पे छः परसेंट, एक परसेंट है चार, तो छः चौको चौबीस हो गया, दो सौ चालीस हो गया भाई। यहाँ पर बी में मेरे पास कितना है, दस परसेंट, यानी कितना हो गया पाँच सौ। क्लियर हुई बात, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ चेंज की, तो 500 है, ये 240 है, तो कितना चेंज हुआ, दस, दस में से चार गया कितना बचा छः, चार में से जगह गया तो 260। तो भैया यहाँ पर बहुत ज़्यादा चेंज है, देखो <laughs> 500 है ना भाई, देखो यहाँ पर छः चौको चौबीस हो गया और पाँच दहम मेरे पास कितना हो गया, 500 हो गया। तो भैया चेंज कितने का है, 260 बटे कितना है, 260 बटे कितना आ गया 240, जीरो से जीरो कट गया, दो से काटा बारह, दो से काटा तेरह, कितना आ गया मेरे पास बारह एक कम बारह, और ये कितना हो गया एक। तो अगर मैं बात करूँ तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा 108.33% का चेंज है यहाँ पे, ठीक है ना। बी में कितने का चेंज है, 108.33% का चेंज है। उसके बाद हम सी ले लेते हैं भाई, सी यहाँ पर कितना है दस परसेंट, तो ये होगा चार सौ। सी यहाँ पे है ग्यारह परसेंट, यानी कितना हो गया चार सौ चालीस। तो भाई सॉरी चार सौ चालीस क्यों होगा, ग्यारह परसेंट है ना, तो पाँच सौ पचास हो गया। तो भैया देखो ये पाँच सौ पचास हो गया ना, देखो भैया यहाँ पर क्या होगा, ग्यारह परसेंट है ना, तो ग्यारह इंटू पचास कितना हो गया पाँच सौ पचास। तो मेरे पास चार सौ है, ये मेरे पास पाँच सौ पचास है, तो केवल डेढ़ सौ का चेंज होगा, और डेढ़ सौ का चार सौ पे भैया कम होगा इससे, तो ये वाला तो नहीं होगा। डी की मैं बात करता हूँ, यहाँ पे पंद्रह परसेंट है, यहाँ पे नौ है, तो बट ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे पंद्रह इंटू चार मेरे पास कितना हो गया छः सौ, छः सौ ही हो गया। और यहाँ पर नौ पच्चीस पैंतालीस, साढ़े चार सौ हो गया। तो भैया यहाँ पर भी इतने का चेंज नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया, जो कि हंड्रेड प्लस चेंज है भाई, ठीक है ना। तो क्या लिखा हुआ है, in which of the following category of employ percentage change number of employees in 2020 was maximum as compare to 2019 is option number B. Clear हुई बात? आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। क्लियर छे? आई होप इतनी बात क्लियर है। आगे हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, 20, ठीक है ना। क्या लिखा हुआ है, the what was the percentage increase in category of E employ in 2020 compare to that of 19। ठीक है, ई की बात करनी है भाई, ई की बात करनी है, 27 है, 27 है, यहाँ पे एक परसेंट मेरे पास 40 है भाई, और एक परसेंट यहाँ पर मेरे पास कितना है, 50 है। एक परसेंट मेरे पास यहाँ पे 40 है, एक परसेंट मेरे पास यहाँ पर 50 है। तो भैया 27 दूनी होता है चौवन, चौवन दूनी होता है 108, तो ये हो गया मेरे पास 1080, ठीक है। और ये मेरे पास कितना हो गया, 27 पच्चे होता है 135, है ना भैया। सात पच्चे पैंतीस का पाँच, कैरी कितना हो गया तीन, पाँच दूनी दस कितना हो गया, ये हो गया 1350। कितने का चेंज हुआ, 1080 है, ये मेरे पास हो गया जीरो, पंद्रह में से आठ गया कितना बचा सात, दो सौ सत्तर का चेंज है। कितने का चेंज है, 270 का चेंज है। और ये 270 का चेंज किस पे होगा, 1080 पे होगा। परसेंटेज में चाहिए तो इंटू डबल जीरो जी, ये कटा, नौ से काटेंगे कितने बार जाएगा, नौ तिया सत्ताईस, बारह नौ या एक सौ पैंतीस, तीन से काटेंगे तीन चौके बारह, चार से किया मैंने कितना आ गया पच्चीस परसेंट, कितना आ गया पच्चीस परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर हो गया है करेक्ट। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ हो गया है करेक्ट। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21, ठीक है ना। There are two categories of employees whose strength increases by same percentage in 2020, ठीक है ना, सेम परसेंटेज। अच्छा ये क्वेश्चन तो हमने डिक्टो अभी किया है ना, यही था ना, ठीक है। चलो क्वेश्चन हमारा सेम है तो इसका आंसर क्या ही आएगा, यही आएगा, ए एन सी, ठीक है, क्लियर हुई बात, ठीक है ना, ठीक है, ए एन सी ही आया था ना, तो सी एन डी आया था, अलग अलग है क्या? There are two categories of employees 2000 who strength remain the same in 2020, ठीक है ना। अभी क्या बोला गया है, वो क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है भाई, देखो what is the two categories, ठीक है ना, there are two categories of employees whose strength increase by same percentage in 2020, what is the, अच्छा परसेंटेज चेंज सेम है दोनों का, और यहाँ पर हमने क्या निकाला था भाई, There are two categories employed whose total strength remain the same. अच्छा, स्ट्रेंथ सेम हमने निकाली थी, यहाँ पे अभी परसेंटेज चेंज निकालना है भाई। देखो ये और बड़ी आफत है, देखो कतई लंबा कर दिया है इन्होंने, ठीक है ना। अभी हमने शायद कुछ डेटा यूज किया है क्या, हमने यहाँ पर परसेंटेज चेंज निकालने की कोशिश की और यहाँ पे भी हमने परसेंटेज चेंज निकाला है, ठीक है भाई। तो परसेंटेज चेंज हमने निकाला है तो हमें वो डेटा सहेज के रखना था और वो डेटा हमने बिल्कुल भी सहेज के नहीं रखा है। तो कभी-कभी एग्जामिनेशन में हमें क्या करना पड़ता है, डेटा सहेज के रखना पड़ता है, ठीक है ना। तो सारा डेटा नहीं लेंगे हम, ऑप्शंस उठाएंगे और ऑप्शन से करना शुरू करेंगे। तो भैया यहाँ पर वन परसेंट है चालीस और यहाँ पर मेरे पास क्या है, वन परसेंट है फिफ्टी। क्या है, वन परसेंट है मेरे पास, इधर वन परसेंट फोर्टी है, इधर वन परसेंट मेरे पास क्या है, फिफ्टी है। ई और एफ की बात करते हैं, क्या लिखा हुआ है, whose strength increase by same percentage in 2020, ठीक है ना। There are two categories of employees whose strength increase by same percentage, ठीक है। देखो भैया ध्यान देना, कुछ सेम दिख रहा है, नहीं दिख रहा। ई और एफ की बात करेंगे तो ई यहाँ पर मेरे पास कितना है, अभी हमने ई और एफ किया था ना, ठीक है, देख लेते हैं। ई का यहाँ पे मेरे पास है सत्ताईस और ई का यहाँ पे मेरे पास है सत्ताईस। तो भैया देखो सबसे पहली चीज़ तो ये है, if uh, there are two categories of employees whose strength increased by same percentage in 22, और F यहाँ पे भी कितना है बाईस है और यहाँ पे मेरे पास कितना है इक्कीस। तो देखो भाई ये मेरे पास कितना आ जाएगा, देखो पहले हम E और E को ले लेते हैं, सत्ताईस इंटू कितना आ गया चालीस, मेरे पास कितना आ गया सत्ताईस इंटू पचास। तो भाई यहाँ पे चेंज जो हुआ वो कितना हो गया सत्ताईस इंटू दस का, इस पे होगा सत्ताईस इंटू चालीस पे, ठीक है, इंटू हंड्रेड, ठीक है। फिर भाई सत्ताईस सत्ताईस बराबर था इसलिए हमने कर लिया, ये सही ये कट गया, मेरे पास कितना गया पच्चीस परसेंट, ठीक है ना। ई में तो मेरे पास पच्चीस परसेंट का चेंज है, ठीक है ना। ई में मेरे पास कितने का चेंज है, पच्चीस परसेंट का चेंज है। एफ की मैं बात कर लेता हूं भाई, एफ मेरे पास कितना है बाईस इंटू चालीस, ठीक है, और यहाँ एफ कितना है मेरे पास इक्कीस इंटू पचास, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ अगर मैं बात करूँ चार एट्टी एट जीरो आ गया और पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस आ गया, ठीक है। तो चेंज कितना हुआ देख लेते हैं, one zero five zero upon eight eight zero है, पंद्रह में से आठ गया कितना बचा सात, ये मेरे पास कितना गया नौ में से आठ गया एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर बटे आठ सौ अस्सी ना। तो पहला वाला तो हमारे पास अपने आप ही गड़बड़ हो गया, ये नहीं हो सकता। सी और ई, ई में अभी हमने किया है ना, ई में अभी हमने चेंज देखा है ना, देख लेते हैं। <laughs> ई में चेंज है मेरे पास आ आ आ, अभी हमने निकाला था ना ई में चेंज, तो ई में मेरे पास कितना है पच्चीस परसेंट का, तो याद रखना ई में मेरे पास कितने का चेंज है पच्चीस परसेंट का, ठीक है। तो यहाँ पर ई का तो हमें पता है पच्चीस परसेंट का चेंज है, तो ये तो पच्चीस परसेंट है। सी की मैं बात कर लेता हूँ भाई, ध्यान देना, ठीक है, मैं सी की बात कर लूँगा, ठीक है। अब देखो सी में चेंज कितना है देख लेते हैं। सी मेरे पास कितना है दस परसेंट, यहाँ पे मेरे चार सौ हो गया, और सी यहाँ पर मेरे पास कितना है भाई ग्यारह परसेंट, ये हो गया पाँच सौ पचास।
है ना। तो भैया कितने का चेंज है, डेढ़ सौ का चेंज है, कितने पे, चार सौ पे, जीरो से जीरो कट गया, इंटू हंड्रेड, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच तिया पंद्रह, ठीक है ना। तो ये थर्टी सेवन पॉइंट फाइव है, क्या है, सी है मेरे पास थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, तो भाई ये वाला भी नहीं है, ठीक है ना। ए की मैं बात कर लेता हूँ भाई, ए देख लेना यहाँ पर बीस परसेंट है, ठीक है ना। ए मेरे पास क्या है, बीस परसेंट है, ठीक है। और अभी हमने सी का निकाला है ना, सी मेरे पास है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, इसको भी थर्टी सेवन पॉइंट फाइव कर लेते हैं, ठीक है। अब ए की बात कर लेंगे, ये मेरे पास हो गया आठ सौ, और ए मेरे पास यहाँ पर कितना हो गया भाई, बाईस इंटू पचास हो गया, कितना आ गया ग्यारह सौ। तीन सौ का चेंज है भाई यहाँ पर, ग्यारह सौ है, आठ सौ, तीन सौ का चेंज हुआ, तीन सौ का चेंज होगा आठ पे, यानी कितना आ गया थ्री बाई एट, यानी थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। ये भी नहीं होगा तो ये कट गया, तो मेरे पास कौन सा आ गया, option number D, A and C, ठीक है ना। तो ई और सी का परसेंटेज चेंज हमारे पास क्या है, सेम है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कह रहा है, देख लेते हैं। आ, लिखा हुआ है consider the following data with regard the production of car in lakhs, ठीक है, लिखा हुआ है दो हज़ार पंद्रह है, दो हज़ार सोलह है। In which of the countries the production of car was increased by more than one <laughs> more than और equal to five percent in the दो हज़ार सोलह से पंद्रह, पंद्रह से सोलह में। तो देखो यहाँ पे चेंज कितना हो रहा है, तीन का चेंज हो रहा है, है ना, पैंतीस पे हो रहा है। यहाँ पे अगर मैं बोलूँ ये हो गया, पाँच से करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस हो गया, पाँच से काटा बीस हो गया, तीन दूनी हो गया छः यानी सात, सात से करेंगे तो सती अट्टी छप्पन हो गया। लिखा हुआ है <laughs> इंक्रीज बाय इक्वल टू और फाइव परसेंट, अच्छा ठीक है ना। तो पाँच से करें, सात से करेंगे तो सती सती सात, सती अट्टी छप्पन आ गया, सती अट्टी छप्पन है तो एट पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। यहाँ पर टू का इंक्रीमेंट है किस पे, फोर्टी फाइव पे, अन टू हंड्रेड करेंगे, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच से काटा कितना हो गया दो, तो चालीस बटे कितना आ गया नौ, नौ से करेंगे कितनी बार में जाएगा, नौ चौको छत्तीस, फोर पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास कितना हो रहा है भाई, दो और तीन कितना हो गया पाँच, पाँच बजे आ गया मेरे पास एटी आठ, ठीक है ना, इंटू हंड्रेड करा मैंने जी, दो से काटा, चार से काटा तो ट्वेंटी टू आ गया, चार से काटा पच्चीस, ये हो गया एक सौ पच्चीस बटे कितना हो गया बाईस, ठीक है ना। तो बाईस से अगर मैं इसको करूँगा तो कितनी बार में जाएगा, दो टाइम्स जाएगा, तो ये टू पॉइंट समथिंग आएगा, कितना आएगा, टू पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास कितना आ गया, चार बटे पचहत्तर, चार बटे पचहत्तर इंटू हंड्रेड करेंगे, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, सोलह बटे तीन आ गया, तीन से करेंगे तीन पच्चीस पंद्रह आ जाएगा, फाइव पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है ना। यहाँ पे मेरे पास कितने का इंक्रीमेंट हो रहा है, two point nine upon fifty eight, point हटाया, जीरो लगाया, इंटू हंड्रेड करा, उनतीस से करेंगे बीस आ गया, बीस से करेंगे कितना आ गया पाँच। तो आप देख रहे हो आपसे क्या बोला गया, in which of the country the production of car has increase by more than और इक्वल टू फाइव परसेंट। तो भैया यहाँ पर एट पॉइंट समथिंग था, यहाँ पे फोर पॉइंट समथिंग था। तो आप देखोगे केवल आपको कितने दिख रहे हैं भाई, कौन कौन सा दिख रहा है, ए फॉर एप्पल दिख रहा है।
और क्या दिख रहा है मेरे को, डी फॉर डोंकी दिख रहा है और ई फॉर एलिफेंट दिख रहा है। तो ए डी ई ओनली, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर क्या है, करेक्ट। क्लियर हुई बात? Option number D is correct here. Clear है? आगे हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है, लिखा हुआ है the harmonic mean and the geometric mean of two numbers are this and this, what is the arithmetic mean. देखो मैंने आपको ये सिखाया है क्या होता है, जी एम स्क्वायर बराबर क्या होता है, ए एम इंटू जी एम। क्या होता है भैया, ए एम इंटू जी एम, ठीक है ना। मैंने आपको ज्योमेट्रिक मीन के बारे में ये बताया। तो मेरे पास क्या था, हार्मोनिक मीन दे रखा है, ठीक है ना, और मेरे पास क्या दे रखा है, harmonic mean and geometric mean. तो ज्योमेट्रिक मीन मेरे पास कितना है, बारह, तो बारह इंटू बारह हो गया। और मेरे पास क्या है भाई, हार्मोनिक मीन कितना है, दस इंटू जी एम, बरोबर, ठीक है। जी एम नहीं है, एच एम होता है, sorry Shaktimaan, wait for a minute. A M into क्या होता है, एच एम होता है, ठीक है। तो ए एम हमको निकालना है, एच एम मेरे पास कितना है, दस, ठीक है। तो ये मेरे पास कितना आ गया, बारह बारह एक सौ चौवालीस बटे दस। तो ए एम जो मेरे पास आके निकल के आ गया वो कितना आ गया, फोर्टीन पॉइंट फोर आ गया। कितना आ गया, फोर्टीन पॉइंट फोर, यानी कि option number D is correct here. Clear हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो, the mean of five observation is M, what is the mean of the first three observation. देखो भैया मीन निकालेंगे तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच एक्स, पाँच एक्स है ना, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है ना, छः चार दस और आठ दो दस, यानी कितना हो गया बीस। मीन है तो टोटल टर्म्स कितने हैं, पाँच, तो अपॉन में पाँच, किसके बराबर दे रखा है, एम के बराबर दे रखा है। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो पाँच एकम पाँच, पाँच चौको बीस, तो एम की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, एक्स प्लस फोर आ गई। क्या आ गई, एक्स प्लस फोर आ गई। आपसे पूछा क्या गया, the mean of first three observation. तो फर्स्ट थ्री ऑब्जर्वेशन मेरे पास कौन सी है, ये x plus x plus two plus x plus four by three, ठीक है ना। तो ये मेरे पास कितना आ गया, थ्री एक्स प्लस मेरे पास कितना आ गया भाई, चार दो छः आ गया, अपॉन में तीन आ गया, तीन दूनी छः, या मेरे पास कितना आ गया, एक्स प्लस टू, ठीक है ना, क्या आ गया, एक्स प्लस टू, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि मैं एक्स बराबर क्या लिख सकता हूँ, एम माइनस फोर, तो ये मेरे पास कितना आ गया, m minus four plus two, यानी मेरे पास कितना निकल के आ गया, एम माइनस टू, कितना निकल के आ गया, एम माइनस टू, यानी कि option number C is correct here. Clear हुई बात? ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर क्या हो गया है, करेक्ट हो गया है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन ये लिखा हुआ है, लिखा हुआ है देखो क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़ा करो ध्यान से, आ, काफी सारी चीजें मिल जाएंगी। लिखा था mean, the mean weight of hundred students, hundred students का मीन वेट कितना दे रखा है, फोर्टी सिक्स के जी। लिखा था mean weight of boy, boy का मीन वेट कितना है, फिफ्टी के जी, गर्ल का मीन वेट कितना है, फोर्टी के जी, है ना। और ओवरऑल आपके पास फोर्टी सिक्स है, तो यहाँ पर आप एलिगेशन लगा दीजिए, ज़्यादा दिमाग मत लगाइए, ठीक है ना। तो ये आ गया मेरे पास छः, ये मेरे पास सॉरी मेरे पास आ गया कितना चार, मेरे पास कितना आ गया छः।
रेशियो बनाया, कितना बना, टू और फाइव का। किसका रेशियो आता है आफ्टर एलिगेशन? एलिगेशन के बाद हमारे पास रेशियो किसका निकल के आता है, क्वांटिटी का निकल के आता है, मतलब जिस अनुपात में हमने चीजों को मिलाया होता है। तो यहां पर ये कितना है भाई, देखो ये तीन आएगा, तो दो और तीन कितना हो गया, पांच। तो पांच की वैल्यू किसके बराबर है, सौ के बराबर। वन की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, ट्वेंटी। आपसे डिफरेंस पूछा है ना, तो डिफरेंस यहाँ पर कितना है, एक रेशियो, तो एक इंटू ट्वेंटी कितना आ गया मेरे पास, ट्वेंटी, बरोबर, ठीक है, कितना आ गया, ट्वेंटी, ऑप्शन नंबर सी। यही तो पूछा, the number of boys exceeds the number of girls is twenty. आगे बढ़, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है मेरे पास, assume that population density of five major states of India are given, ठीक है ना, which one of the following diagram is suitable to represent the data, ठीक है। ऑप्शंस क्या क्या है मेरे पास, single bar diagram, percentage bar diagram, pie diagram, या फिर मेरे पास क्या है, since population density is a ratio it can not be represented by any of the diagram. तो देखो भैया इसमें क्या लगा सकते हैं, population density of five major state of India are given. तो भैया यहां पर आप पाई चार्ट बनाइए, क्या बनाइए, पाई चार्ट बनाइए। पाई चार्ट यानी पाई डायग्राम इज सुटेबल, ठीक है ना, पाई डायग्राम बनाएंगे तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है which one of the following represent statistical data. तो पहला मेरे पास क्या है, the names of all owners of shops located in a shop की shopping complex, a list giving the names of all state of India, a list of all European countries and their representative capital cities, the volume of a rainfall in a certain geographical area recorded every month for 24 consecutive months, ठीक है ना। तो भैया देखो सबसे पहली चीज तो अगर मैं बोल लूं तो यहाँ पे जो डेटाज हैं सबसे क-, मतलब अगर आपको कुछ डे, किसी डेटा को मैनेज करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी तो वो केवल ये है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, बिकॉज वो एवरी ईयर की बात हो रही है भाई, क्या हो रहा है, एवरी मंथ की बात हो रही है, ठीक है ना। तो भैया यहाँ पर ये सब तो हम ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमें जरूरत पड़ेगी, तो क्या पड़ेगी भाई, स्टैटिकल डेटा मेरे पास कौन सा है यहाँ पर, option number D, the volume of a rainfall in a certain geographical area recorded every month for 24 consecutive months. Clear हुई बात। आगे बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 28, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, the mean of 25 observation is 36, ठीक है ना, 25 एवरेज, uh, ऑब्जर्वेशन है, उनका मीन कितना दे रखा है मेरे पास, 36। Uh, the mean of first 13 observation is 32, the mean of the last 13 observation is 39, what is the value of 13 observation, ठीक है। तो भैया 25 ऑब्जर्वेशन की कितनी है, 36 है, तो मेरे पास पहले 13 की कितनी है, 32 है, उसके बाद लास्ट 13 की भी मेरे पास कितनी है, <laughs> उनतालीस है। तो भैया एक यहाँ पर एक्स्ट्रा है, तो एवरेज तो हमेशा बराबर ही होता है, तो यहाँ पे भी मैंने बोल दिया 36 है, ये मेरे पास 36 है, और जो नंबर है वो भी कितना है, 36 है।
तो यहाँ पे देखते हैं एक्स्ट्रा है वो क्या है वो देख लेते हैं। तो ये मेरे पास होना चाहिए था बत्तीस है कितना, छत्तीस कितना ज़्यादा है, चार। तो यहाँ पर ज़्यादा कितना है देखो, होना चाहिए छत्तीस है कितना, बत्तीस कितने की कमी है, चार की कमी, कितने की वजह से, तेरह की, तो यहाँ पर बावन की कमी है। होना चाहिए था छत्तीस है कितना, यहाँ पर उनतालीस, कितना ज़्यादा है, तीन ज़्यादा है, कितने की वजह से, तीन की वजह से, यानी उनतालीस। सॉरी शक्तिमान, तो तेरह दिया मेरे पास कितना हो गया, उनतालीस। तो यहाँ पर कितने की कमी हो रही है भाई, माइनस कितना हो गया, माइनस तेरह की कमी। तो यहाँ पे इसमें से हम क्या करेंगे, तेरह घटा देंगे, तो वही मेरे पास ऑब्जर्वेशन हो जाएगा, यानी आ गया तेईस। कितना आ गया, तेईस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात, क्लियर हुई बात। तो ये मेरे पास आ गया ट्वेंटी थ्री, मैंने आपको इसको एवरेज से भी बताया हुआ, या फिर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो आप एवरेज से भी कर सकते हैं। आप क्या कीजिएगा, पच्चीस इंटू क्या करेंगे हम, छत्तीस करेंगे, और हम फिर क्या करेंगे, तेरह इंटू बत्तीस करेंगे, ठीक है ना। तो तेरह दूनी छब्बीस का छः कैरी कितना हो गया दो, तेरह तिया उनतालीस, उनतालीस दो हो गया इकतालीस। मेरे पास क्या है, तेरह इंटू उनतालीस है, तो वन सिक्सटी नाइन में हम थ्री का मल्टीप्लाई कर देते हैं, नौ तीन सत्ताईस का सात कैरी कितना हो गया दो, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस दो कितना हो गया पचास, पाँच सौ सात। ये मेरे पास ये हो गया। तो छः सात कितना हो गया तेरह, कैरी कितना हो गया एक, एक एक दो, पाँच चार दो, नौ सौ तेईस हो रहा है। यहाँ पे करेंगे पच्चीस चक्का डेढ़ सौ, कैरी कितना हो गया पंद्रह, पच्चीस तिया पिछहत्तर, पिछहत्तर में अगर हम पंद्रह जोड़ेंगे तो हमारा कितना गया नब्बे, तो ये हो गया नौ सौ, माइनस करोगे कितना आ गया तेईस, तब भी कितना आ रहा है तेईस आ रहा है। क्लियर है बात, I hope इतनी बात क्लियर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the geometric mean of the observation. तो कोई दिक्कत नहीं, आप क्या करने वाले हैं, आप तीन टर्म्स है तो हम क्या करेंगे, क्यूब रूट निकालेंगे। तो one twenty five into seven two nine into मेरे पास क्या है वन थ्री थ्री वन, ठीक है ना। तो मेरे पास कितना आ गया पाँच, मेरे पास कितना आ गया नौ, मेरे पास कितना आ गया ग्यारह, तो नौ पच्चीस हो गया पैंतालीस इंटू ग्यारह, तो मेरे पास कितना आ गया फोर नाइन फाइव आ गया, कितना आ गया फोर नाइन फाइव, यानी कि option number A is correct here. Clear हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, लिखा है what is the median of this, median निकालना हमें, ठीक है ना, मीन नहीं निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट करेंगे। तो मेरे पास कितना आएगा छः सात नौ ग्यारह बारह पंद्रह और उन्नीस, ठीक है। क्लियर हुई बात। कितने टर्म्स हैं, तीन तीन छः एक सात, तीन तीन छः और एक सात। तो आपको मिडिल वाला टर्म हमारे पास होता है, तो तीन टर्म्स इधर से ले लिए, तीन टर्म्स इधर ले लिए, ये जो बीच वाला रहा यही मेरे पास क्या हो गया, मीडियन रहा। क्या रहा, मीडियन रहा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात। I hope you enjoy the session, आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। तब तक के लिए जय हिंद।